हेलो स्टूडेंट, मैं आपका टीचर सुशील और आप देख रहे हैं Curve Design Center का हिंदी यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो फ्लायर आप देख रहे हैं ये किस तरीके से डिजाइन कर सकते हैं Photoshop का यूज़ करके। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डिज़ाइन करेंगे ये वाली जो शेप है, इसे ड्रॉ करने के लिए आप पेन टूल यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इस इमेज को थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और सबसे पहले हमें ये जो आउटर वाली जो शेप है ये ड्रॉ करनी है। तो पेन टूल चूज़ करते हैं और थोड़ा सा डॉक्यूमेंट से बाहर से पॉइंट क्रिएट करेंगे और इस तरीके से हम एक पाथ ड्रॉ कर देते हैं। अगर आपको पाथ मॉडिफाई करना है तो ऑल्ट की प्रेस करें और उसके बाद ये टूल आ जाता है कन्वर्ट एंकर पॉइंट टूल, और इस तरीके से आप इसके जो टेंजेंट हैं उनकी हेल्प से कर्वेचर चेंज कर सकते हैं। ऑल्ट के साथ टेंजेंट को ब्रेक कर देते हैं और इस तरीके से इस पाथ को हम क्लोज कर देंगे। अब हमें इसके अंदर इस तरीके का ग्रेडियंट चाहिए, तो इसे क्रिएट करने के लिए पहले कंट्रोल इंटर मेक सिलेक्शन और एक न्यू लेयर आप क्रिएट कर लें। यहाँ पर ग्रेडियंट टूल होता है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से मैं बेसिक ग्रेडियंट ले लेता हूँ एक, और यहाँ से हम कलर को पिक करेंगे। तो इस तरीके से आप कलर पिक कर लें, ओके, और उसके बाद क्लिक एंड ड्रैग और इस तरीके से ग्रेडियंट फिल हो गया है। लेकिन इसकी डायरेक्शन अपोजिट आ रही है, कोई बात नहीं, यहाँ पर रिवर्स का एक चेकबॉक्स होता है, इसे क्लिक करें और उसके बाद दोबारा इसी तरीके से फिल करेंगे तो एकदम सही ग्रेडियंट आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद हम इसी सिलेक्शन का यूज़ करके बाकी की और जो शेप है, जैसे कि ये जो वाइट कलर की आप एज देख रहे हैं, इसे हम क्रिएट करेंगे। और सबसे पहले सिलेक्शन को थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव करेंगे, तो मैंने यहाँ पर रेक्टेंगल मार्की टूल चूज़ किया हुआ है और इस तरीके से मैं इसको ऊपर की तरफ मूव कर देता हूँ करीबन यहाँ तक। और उसके बाद एक न्यू लेयर, वाइट कलर और shift back space white colour fill कर देते हैं। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो ये एज क्रिएट हो जाएगी। मैं रेफरेंस लेयर को ऑफ कर देता हूँ तो ये एज क्रिएट हो गई है। और इसके बाद एक और लेयर क्रिएट करनी है और इसके अंदर हल्का सा मैं ग्रे कलर फिल कर लूँगा और इस सिलेक्शन को हल्का सा ऊपर इस तरीके से मूव करूँगा और यहाँ पर ग्रे कलर में फिल कर देता हूँ न्यू लेयर पर। तो आप देखेंगे कि इस तरीके से एक एज क्रिएट हो गई है। अब हम इस ग्रे कलर वाले एरिया के अंदर इमेज प्लेस करेंगे। तो मैंने यहाँ पर केक की कुछ इमेजेस सर्च की हुई हैं। अब आप देख सकते हैं कि कौन सी इमेज आपको यूज़ करनी है। तो मैं जैसे कि ये इमेज है, आई थिंक इस पर थोड़े से वाटरमार्क देखने को मिल रहे हैं। मुझे एक ऐसी इमेज चाहिए जिसके अंदर वाटरमार्क वगैरह ना हो, उसके लिए आप ऊपर आएँ, यहाँ पर टूल्स पर क्लिक करें और यहाँ पर यूजेस राइट के अंदर क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस, ये वाली जो इमेजेस होती हैं ये वाटरमार्क फ्री होती हैं, तो यहाँ से आप इस तरीके की इमेजेस देख सकते हैं। जैसे कि ये इमेज भी काफ़ी ठीक है, इसको मैं राइट क्लिक कॉपी इमेज और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। इमेज थोड़ी सी छोटी है तो हम इसे इस तरीके से स्केल अप कर लेते हैं और create clipping mask, right click किया, क्रिएट क्लिपिंग मास्क, तो ये इस तरीके से क्लिपिंग मास्क हो गई है। अब अगर आप इसके अंदर कलर वगैरह से रिलेटेड कोई चेंज करना चाहते हैं तो एक न्यू लेयर और क्रिएट कर लें और उसके बाद इस तरीके से एक सिलेक्शन क्रिएट करें, इमेज से थोड़ा सा बड़ा हो और जैसे भी कलर आपको यहाँ पर चाहिए उस कलर को इसके अंदर फिल कर दें। जैसे कि मैंने ये रेड कलर टोन चूज़ की और कलर फिल कर दिया शिफ्ट बैक स्पेस के साथ, और उसके बाद हम इसको क्लिपिंग मास्क कर देंगे और यहाँ से हम ब्लेंडिंग ऑप्शन चूज़ करेंगे। आप यहाँ पर ओवरले ट्राई कर सकते हैं, जिससे कि इसका रिजल्ट देखिए कुछ इस तरीके से आ गया है। और इसके बाद आप ओपेसिटी कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको कलर कम चाहिए तो आप ओपेसिटी कम कर लें अराउंड 50%। तो इस तरीके से इसका जो कलर है वो चेंज हो गया है। अब मैं इन सारी लेयर्स को, जिससे कि मैंने ये वाला जो एरिया डिज़ाइन किया है, उसे एक ग्रुप के अंदर प्लेस कर देता हूँ और इसका नाम लिख देते हैं टॉप इमेज। इसके बाद चाहें तो आप इस ग्रुप को ऑफ भी कर सकते हैं और उसके बाद हम डिज़ाइन करेंगे ये वाला एरिया। तो इस एरिया को डिज़ाइन करने के लिए आप यहाँ पर एक न्यू लेयर क्रिएट कर लें और एक कलर हमें फिल करना है और जो कि ग्रेडियंट कलर है। तो इस तरीके से मैंने कलर पिक किया बकेट को सेलेक्ट करके और ओके, उसके बाद क्लिक एंड ड्रैग, शिफ्ट के साथ मैंने इस तरीके से ड्रैग किया तो एकदम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होती है। तो ये कलर इस तरीके से आ गया है। अब अगर आप इस इमेज को जूम करके देखेंगे तो इसके नीचे कोई इमेज लगी हुई है, जिसकी वजह से आपको इस तरीके का रिजल्ट देखने को मिल रहा है। आप भी कोई इमेज डाउनलोड कर लें और उसे इस लेयर के नीचे प्लेस कर दें। यहाँ पर मैं देख लेता हूँ कि कौन सी इमेज हम यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ी सी वो इमेज डार्क होनी चाहिए और डार्क नहीं है तो आप उसे थोड़ा सा डार्क भी कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये इमेज ठीक है, तो इसको आप कॉपी कर लें और उसके बाद यहाँ पर कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया है। इमेज थोड़ी सी छोटी आई है, हमें क्वालिटी से कोई ज़्यादा मतलब नहीं है क्योंकि हम इसको केवल बैकग्राउंड में यूज़ करने वाले हैं। और उसके बाद इसका लेयर ऑर्डर हम चेंज करेंगे, इसकी ओपेसिटी हल्की सी कम करेंगे अराउंड 95, तो ये इस तरीके से दिख रही, और थोड़ी बढ़ा देते हैं करीबन ऐसे, तो ये इस तरीके से दिखने लग गई। और अगर आप इस ग्रुप को भी ऑन कर देते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारी डिज़ाइन अब तक क्रिएट हो गई है। अब मैं अपनी रेफरेंस लेयर को एक बार शो करता हूं और उसके बाद जो बाकी की चीज़ें हैं वो भी क्रिएट कर लेते हैं।
जैसे कि यहाँ पर हमें बुक नाउ के लिए एक बटन क्रिएट करना है, कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह लिखने हैं, तो ये भी हम फटाफट क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने रेक्टेंगल टूल चूज़ किया और इसी के ऊपर ही अगर आप करेंगे तो साइज़ वगैरह सेम होगी और कलर भी आप पिक कर सकते हैं यहाँ से। तो इस तरीके से मैंने कलर फिल कर लिया है और यहाँ से हम इस आइकन पर क्लिक करेंगे और ये कलर पिक कर लेते हैं। इसका एक स्ट्रोक भी आ रहा है, उसे आप यहाँ से हटा सकते हैं। तो ये कर दिया। उसके बाद हम इसको इसी के ऊपर प्लेस कर देते हैं। आई थिंक कलर में थोड़ा सा डिफरेंस है, तो एक बार आप कलर थोड़ा सा देख लें, अभी काफ़ी सिमिलर कलर है। उसके बाद मैं टाइप टूल लेता हूँ और टाइप हमेशा आप इस बॉक्स से बाहर करें। मैं जैसे कि यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे फ़ॉन्ट के जो नेम है वो मुझे चेंज करने पड़ेंगे। जैसे कि मैं एल ए टी ओ लोटो करके एक फ़ॉन्ट होता है और इसके अंदर बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं। इसमें से मैं बोल्ड फ़ॉन्ट चूज़ करता हूँ और उसके बाद यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे कि कलर हमें एक बार और चेंज करना पड़ेगा, तो पहले मैंने कुछ इस तरीके से कलर ले लिया। उसके बाद बुक अस नाउ और उसके बाद हम यहाँ से जो डार्क रेड कलर है ये चूज़ कर लेते हैं और उसके बाद इसे हम यहाँ पर प्लेस कर देंगे। अगर आपको लगता है कि फ़ॉन्ट थोड़ा सा और बोल्ड होना चाहिए तो लोटो जो फ़ॉन्ट है उसके अंदर एक हैवी कैटेगरी या ब्लैक कैटेगरी है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं कि एक ऐसा बोल्ड सा फ़ॉन्ट चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोनों शेप को सेलेक्ट करें साइड से और ये अलाइन वाले आइकन आ जाते हैं, तो यहाँ से आप अलाइन भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसको वापस इसी के ऊपर ही प्लेस कर देता हूँ। बटन बना दिया है और उसके बाद मैं इसी की एक कॉपी यहाँ पर लेता हूँ और कलर चेंज कर देते हैं। तो डबल क्लिक और यहाँ से मैं वाइट कलर ले लेता हूँ। उसके बाद कॉल और व्हाट्सएप। अभी देखिए जैसे कि ये फ़ॉन्ट है, अगर मैं यहाँ से साइज़ चेंज करता हूँ तो देखिए सेंटर अलाइन होने की वजह से ये इस तरीके से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो रहा है। लेकिन अगर आपको साइज़ एक पोजीशन पर प्लेस करने के बाद चेंज करनी है, जैसे मैंने यहाँ पर चेंज कर दी, हल्का सा मुझे छोटा करना है, तो अगर ये लेफ़्ट अलाइन होगा तो ये अपनी जो स्टार्टिंग पोजीशन है वहाँ से वो मूव नहीं होगा। तो ये आप कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसी की एक और कॉपी और नंबर आप कोई भी टाइप कर सकते हैं, जैसे कि मैं सेम नंबर टाइप कर देता हूँ। उसके बाद इसका कलर और कलर मैं सेम यही वाला ले लेता हूँ। और फ़ॉन्ट का साइज़ आप control T transform tool use करके भी इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने कुछ इतना बड़ा ये फ़ॉन्ट कर दिया है और बाकी के जो टेक्स्ट हैं ये जो कॉल का आइकन है या ये जो ट्रायंगल जैसे एरो हैं, इनके लिए भी आइकन आते हैं और चाहें तो आप गूगल इमेजेस पर इस तरीके के आइकन्स मिलते हैं तो यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं इस आइकन को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर पेस्ट कर दिया और ये जो ब्लैक कलर की शेप्स हैं इसको मैं कंट्रोल के साथ या शिफ्ट के साथ इस तरीके से क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद कंट्रोल जे से डुप्लीकेट और इसे हम डिलीट कर देते हैं। तो इस तरीके से ये आइकन यहाँ पर आ गया और उसके बाद इसका कलर चेंज करना है तो कलर चेंज करने के लिए हम यहाँ डबल क्लिक करेंगे, एफएक्स पैनल, कलर ओवरले और जो भी कलर आप इसके अंदर फिल करना चाहते हैं वो यहाँ से चूज़ कर सकते हैं और कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इमेजेस के थ्रू भी ये आइकन प्लेस कर सकते हैं और इसके लिए सिंबल वाले फॉन्ट भी आते हैं, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा इजी रहता है। और उसके बाद ये जो ट्रायंगल वाली शेप है ये क्रिएट करने के लिए आप एक सिलेक्शन ले लें और शिफ्ट के साथ आप इस तरीके से स्क्वायर क्रिएट कर लें। उसके बाद एक न्यू लेयर और यहाँ पे मैं वाइट कलर फिल कर देता हूँ। तो ये हमारा एक स्क्वायर क्रिएट हो गया। इसे आप जब शिफ्ट के साथ इस तरीके से 45 डिग्री पर रोटेट कर लेंगे, इसको मैं यहाँ से हाफ डिलीट कर दूंगा, कंट्रोल डी, डी सेलेक्ट, तो हमारा ये ट्रायंगल वाला आइकन जो है वो बन गया। बस इसे थोड़ा सा लंबा सा कर देना है इस तरीके से और उसके बाद आप इसे इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं। तो दोनों को सेलेक्ट किया और इस तरीके से। उसके बाद इन सारी लेयर्स को आप कंट्रोल ई प्रेस करके मर्ज कर दें ताकि इनको मूव करना आसान रहे और यहाँ पर भी एरिया थोड़ा कम यूज़ हो। तो ये सारी टेक्स्ट वाली जो लेयर हमने अभी बनाई है इनको भी आप कंट्रोल के साथ इस तरीके से क्लिक करें और ये वाली जो बटन है इसकी भी लेयर्स को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, इनको भी एक ग्रुप के अंदर प्लेस कर देते हैं। तो इसका नाम मैं लिख देता हूँ टेक्स्ट और इसको भी मैं हाइड कर देता हूँ। तो इस तरीके से हमारी ये जो टॉप और बॉटम वाली जो डिज़ाइन है वो क्रिएट हो गई है। इसी तरीके से आप ये जो टेक्स्ट स्टाइल देख रहे हैं इन्हें भी लिख सकते हैं। मैं वीडियो को शॉर्ट करने के लिए ये टाइप नहीं करूंगा, बस आपको ये बता देता हूं कि ये वाली शेप आप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए मैं यहाँ से एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर देता हूँ और इसका कलर जो भी आपको चाहिए वो आप रख सकते हैं और वाइट ही चाहिए। मैं थोड़े से इसके कॉर्नर्स को राउंड कर देता हूँ, कुछ ज़्यादा हो गए तो करीबन इतना। उसके बाद हमें इसके थोड़ा सा टिल्टेड करना है, तो उसके लिए कंट्रोल टी, कंट्रोल टी के बाद राइट क्लिक और यहाँ पर ऑप्शन होता है स्क्यू। स्क्यू करेंगे तो यहाँ से आप इस तरीके से स्क्यू इमेज को कर सकते हैं। तो ये हो गया और ये वाली शेप क्रिएट हो गई है और इसके अंदर आप वैसे ही टेक्स्ट लिख सकते हैं। जैसे अभी हमने फ़ॉन्ट के लिए आइकन डाउनलोड किए थे वैसे ही आप इस तरीके की शेप्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं या पेन टूल से ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये वाली स्टाइल भी आप क्रिएट कर सकते हैं।
अब हम देखेंगे कि आप ये वाली जो डिज़ाइन है वो किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो डैश लाइंस आप देख रहे हैं ये किस तरीके से हम क्रिएट करने वाले हैं। तो Photoshop के अंदर क्या होता है कि अगर आप ये इलिप्स टूल इस तरीके से ड्रॉ करते हैं और इसकी जो बाउंड्रीज हैं इसके ऊपर अगर आप कोई ब्रश स्ट्रोक रन कराना चाहते हैं तो वो नहीं करा सकते। तो ये काम आपको पेन टूल से करना पड़ेगा या फिर आप Illustrator की हेल्प ले सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको करना है तो पेन टूल से इस तरीके से एक आप पाथ ड्रॉ कर लें और ये पाथ थोड़ा सा स्मूथ होना चाहिए, तो आपको केयरफुली इस तरीके से ड्रॉ करना है। तो मैं करीबन यहाँ तक ये पाथ ड्रॉ कर देता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पर एक न्यू लेयर क्रिएट कर लेनी है और उसके बाद यहाँ से हमें ब्रश, और ये देखिए ब्रश का साइज काफ़ी छोटा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो साइज़ है वो 8 पिक्सल है। उसके बाद आपको ब्रश की सेटिंग्स में जाना है। ब्रश की सेटिंग्स आपको विंडोज़ ब्रश सेटिंग्स के अंदर देखने को मिलेंगी और यहाँ से आप इसकी स्पेसिंग कर दें। जब ये स्पेसिंग 0 होती है तो इस तरीके से एक स्ट्रोक क्रिएट होता है और इसकी जो स्पेसिंग है वो 130% इस तरीके से की हुई है। जब आप ड्रॉ करेंगे तो इस तरीके से आपको ये स्ट्रोक देखने को मिलेगा। आप चाहें तो स्पेसिंग कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ये वाली जो दो सेटिंग्स थी वो करने के बाद हमें इसके ऊपर ब्रश स्ट्रोक अप्लाई करना है। ब्रश स्ट्रोक अप्लाई करने के लिए आप पाथ वाली टैब के अंदर आ सकते हैं और यहाँ पर वर्क पाथ आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद नीचे आइकन्स दिए हुए हैं, सेकंड आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो ब्रश की सेटिंग्स की हुई होंगी उसकी साइज़, कलर और स्पेसिंग उसके हिसाब से एक स्ट्रोक ड्रॉ हो जाएगा। अब मैं आपको ये जो रेफरेंस इमेज है इसे ऑफ करके दिखाता हूँ और इसे ऑन कर देता हूँ। एक बार इस पाथ को आप डी सेलेक्ट कर लें तो पाथ वाली टैब में आएंगे, यहाँ क्लिक करेंगे तो डी सेलेक्ट हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से ये वाली शेप तो बड़े ही इजी वे में हमने क्रिएट कर ली है। उसके बाद बारी आती है अपनी ये जो नेक्स्ट वाली शेप है इसकी, और इसके अंदर आप देख रहे हैं कि कुछ कट बने हुए हैं और इन कट्स को Photoshop में बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, टेक्निक सेम ही है। मैं इसे Illustrator का यूज़ करके क्रिएट करने वाला हूँ। अब हम आ गए हैं Illustrator के अंदर और यहाँ पर जैसे कि ये शेप और ये कट चाहिए तो हमें सर्कल ड्रॉ करने हैं। तो मैं यहाँ पर सेम Photoshop की तरह एक सर्कल शेप इलिप्स टूल से ड्रॉ कर लेता हूँ और शिफ्ट का यूज़ करके इस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे। और उसके बाद इसकी पोजीशन मैं यहाँ बॉटम में रख देता हूँ। उसके बाद क्लिक एंड ड्रैग और शिफ्ट के साथ आप इसे ड्रैग करें। Photoshop में तो शिफ्ट की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन यहाँ पर आपको शिफ्ट के साथ ड्रैग करना है तो इस तरीके से यूनिफॉर्म स्केल हो जाएगा। और उसके बाद इसकी पोजीशन और साइड से आप देख लें कि स्पेसिंग सॉरी स्पेसिंग नहीं, जो साइज़ है वो इक्वल हो जाए। तो ये कुछ इस तरीके से आपको बना लेना है। उसके बाद मैं इसी की एक डुप्लीकेट कॉपी लूँगा और डुप्लीकेट कॉपी आप ऑल्ट और ड्रैग करके जैसे Photoshop में करते हैं वैसे भी कर सकते हैं, या आप यहाँ पर एक कीबोर्ड शॉर्टकट होता है कंट्रोल सी, जिससे कि आप कॉपी करेंगे और control F, control F keyboard shortcut paste in front के लिए है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो सेकंड शेप पेस्ट होगी वो फ्रंट में पेस्ट होगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि दो शेप आ गई हैं सेम पोजीशन पर, और उसके बाद आप ऑल्ट क्लिक एंड ड्रैग, इस तरीके से आप इस सर्कल की साइज चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इन दोनों शेप को इस तरीके से विंडो सिलेक्शन से सेलेक्ट करता हूँ और इस आइकन पर क्लिक करता हूँ, जिससे कि इसका जो फिल कलर है वो आउटलाइन में चेंज हो जाएगा। और उसके बाद I think मुझे लगता है कि इसकी जो शेप है वो थोड़ी सी बिगड़ गई है, तो एक बार इसको दोबारा सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल एफ और उसके बाद ऑल्ट और शिफ्ट दोनों की हेल्प से इस तरीके से मैं इसे स्केल डाउन कर लेता हूँ। उसके बाद मैं वापस इसका जो कलर है वो स्वैप कर देता हूँ। तो ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर दो शेप हैं। जब भी आप दो शेप को सेलेक्ट करते हैं तो साइड में ये जो आपको पैनल देखने को मिल रहा है प्रॉपर्टी पैनल, यहाँ पर पाथ फाइंडर, यहाँ पर जो सेकंड आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है। ये बटन माइनस के लिए, जिससे क्या होगा कि ये जो बड़ी वाली शेप है और छोटी वाली शेप वाला जो एरिया है वो कट हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए ये माइनस हो गया है। उसके बाद मुझे इसकी ओपेसिटी कम करनी है, तो यहाँ पर आपको ओपेसिटी और यहाँ से इसकी ओपेसिटी आप कम कर दें, जिससे कि आप ये जो कट्स हैं उनको देख सकें। और दूसरी चीज़ की इसका जो सेंटर है उसका आइडिया आपको बिना गाइड के लगेगा नहीं, तो आप यहाँ से इस तरीके से गाइड भी प्लेस कर लें। इसे मैं यहाँ सेंटर में प्लेस कर लेता हूँ। तो ये प्लेस कर लिया, ये हमारा सेंटर है। अब ये जो कट हैं इन्हें क्रिएट करने के लिए हम एक रेक्टेंगल या लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ से मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेता हूँ, कुछ इतना बड़ा, और ये इस तरीके से क्रॉस करता हुआ हो, और इसे थोड़ा सा हम बड़ा कर देते हैं। तो ये जो पॉइंट हैं इनको मैं सेलेक्ट करता हूँ और क्लिक एंड ड्रैग शिफ्ट के साथ, तो इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा हो गया है, बिल्कुल एकदम सेंटर तक आ गया है। और इसे हम यहाँ प्लेस कर देते हैं। आप चाहें तो इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं, चाहें तो इस तरीके से भी प्लेस कर सकते हैं। और ये थोड़ा सा बड़ा हो आपकी शेप से, ये ज़रूरी है। उसके बाद हम इसकी कॉपीज़ क्रिएट करेंगे। कितनी कॉपी क्रिएट करेंगे? अराउंड हम एट या नाइन कॉपीज़ क्रिएट करेंगे। सबसे पहले इसकी पोजीशन आप इस तरीके से एकदम सेंटर में रख लें जूम करके, और ये शेप थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए, नहीं तो टूल वर्क नहीं करेगा। उसके बाद हम इसकी कॉपीज़ क्रिएट करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमारे पास यहाँ पर रोटेट टूल होता है। ऑल्ट के साथ आपको सेंटर में एकदम जो गाइड का सेंटर है वहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ये जो डिवाइडेशन है मैंने पहले से ही काउंट किए थे, ये अराउंड नाइन के करीब है। तो यहाँ पर हमें जैसे कि सर्कल 360 डिग्री का होता है तो यहाँ पर 360 आपको टाइप कर लेना है। उसके बाद ये जो डिवाइड वाला सिंबल होता है स्लैश, वो प्रेस करना है और उसके बाद जितनी नंबर ऑफ कॉपीज़ आपको चाहिए वो नंबर यहाँ पर टाइप करना है। तो ये मैथ के फॉर्मूले जैसे कैलकुलेटर होता है उसी तरीके से वर्क करता है। और यहाँ पर अगर आप इस विंडो को थोड़ा सा स्केल डाउन नहीं कर पाएंगे, हम यहाँ पर प्रीव्यू ऑन ऑफ करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसकी सेकंड कॉपी यहाँ पर क्रिएट हो गई है। जैसे ही आप कॉपी बटन पर क्लिक करेंगे तो इसकी जो सेकंड कॉपी है वो क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद इसी स्टेप को वापस रिपीट करने के लिए आपको कंट्रोल डी प्रेस करना है, जिससे कि यही स्टेप रिपीट होती जाएगी और इस तरीके से डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट हो जाएंगी। तो यहाँ पर हमने नाइन डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट कर ली है। उसके बाद हम इन गाइड्स को सबसे पहले डिलीट करते हैं। तो मूव टूल पर आते हैं और इसे विंडो सिलेक्शन से सेलेक्ट कर सकते हैं। Photoshop में इस तरीके से सेलेक्ट नहीं होती हैं गाइड, लेकिन Illustrator के अंदर हो जाती हैं। तो ये कर लिया। उसके बाद इन सबको, ये जो हमने डिवाइड करने वाली लाइंस हैं, इन्हें सिंगल शेप के अंदर कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए साइड में आप देखेंगे कि पाथफाइंडर और यहाँ पर वेल्ड का ऑप्शन होता है, जिससे ये सिंगल शेप में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो ये एक सिंगल शेप बन गई, दूसरी सिंगल शेप ये है और इसकी ओपेसिटी मैं अब हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। या एक बार हम देख लेते हैं कि देखिए इसकी जो एंगल आ रही है वो काफ़ी हद तक ठीक आ रही है। अगर आप थोड़ा बहुत इसको रोटेट करना चाहते हैं तो इस तरीके से रोटेट कर सकते हैं, लगभग ठीक आ रही है। उसके बाद हम इस पर आते हैं और इसकी ओपेसिटी हंड्रेड परसेंट कर देते हैं। और इसका कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, यहाँ से फिल और जैसे येलो कर दिया मैंने। अब हमें ये जो एरियाज़ हैं अलग-अलग चाहिए, तो अलग-अलग करने के लिए हमें सिंप्लीफाई पाथफाइंडर के अंदर एक ऑप्शन होता है, उसका यूज़ करना है। उसके लिए दोनों शेप को सेलेक्ट करना है। तो इस तरीके से विंडो सिलेक्शन बनाया और दोनों शेप सेलेक्ट हो गई। अगर आप मूव करके देखेंगे तो दोनों मूव हो रही हैं। उसके बाद यहाँ पर जैसे कि पाथफाइंडर और इस लाइन पर आप क्लिक करेंगे, Illustrator के अंदर जो टूल है उसका नाम है डिवाइड, लेकिन एक दूसरा सिमिलर सॉफ्टवेयर होता है उसके अंदर सिंप्लीफाई टूल होता है, तो मुझे उससे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया। तो हमें डिवाइड पर क्लिक करना है और आप देखेंगे कि ये डिवाइड टूल अप्लाई हो गया है। लेकिन जब आप इसे क्लिक एंड ड्रैग करके इस तरीके से मूव करेंगे तो ये इसके साथ ही ग्रुप हो गया है। तो डिवाइड टूल करता क्या है कि ये अप्लाई हो जाता है और एक ग्रुप क्रिएट कर देता है। तो पहले मैं इसे थोड़ा सा बाहर ले आया हूँ और उसके बाद राइट क्लिक और यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा अनग्रुप। तो यहाँ से अनग्रुप कर लें और click and drag window selection, ये जो येलो कलर के लाइन जो हमने ड्रॉ की थी इसको डिलीट कर देते हैं और ये जो बच गए हैं इन्हें आप इस तरीके से सेलेक्ट करके वन बाई वन डिलीट कर सकते हैं। और इसमें ना सेलेक्ट करने के लिए एक मैजिक वॉन्ड टूल होता है, यहाँ पर आई थिंक पूरे टूल नहीं आ रहे हैं तो मैजिक वॉन्ड टूल दिखाई नहीं देगा। कोई बात नहीं, हम वन बाई वन क्लिक करके और इस तरीके से डिलीट कर देते हैं। ओके, तो ये सेलेक्ट हो गए। ये वाले पार्ट जो हैं अपने आप डिलीट हो जाएंगे। तो मैं इन सबको एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ। Click and drag window selection कर रहा हूँ और ये सेलेक्ट हो चुके हैं। आई थिंक एक बार मूव करके देख लें, वो सेलेक्ट नहीं हुए थे तो एक बार मैं शिफ्ट के साथ इस तरीके से क्लिक करके सबको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये सारे सेलेक्ट हो चुके हैं और इस तरीके से आप जब मूव करेंगे कहीं बाहर तो ये हट जाएंगे। उसके बाद इन सारी शेप्स को चाहें तो आप ग्रुप कर सकते हैं या वेल्ड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर वेल्ड कर दी और इन्हें मैं एक बार डिलीट कर देता हूँ। तो डिलीट कर दिया और इस रेफरेंस इमेज को भी हम यहाँ से अनलॉक करके और डिलीट कर देते हैं, इसकी अब कोई ज़रूरत है नहीं। तो ये हमारी शेप क्रिएट हो गई है। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगा इसको क्रिएट करने में। जैसे कि अब ये क्रिएट हो गई है तो इसे हमें एक्सपोर्ट करना है पीएनजी फॉर्मेट में। तो फाइल एक्सपोर्ट सिलेक्शन का यहाँ पर ऑप्शन होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरीके के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। स्केलिंग, चाहे तो आप स्केलिंग टू एक्स कर सकते हैं। कहाँ पर एक्सपोर्ट होना है ये आप यहाँ पर लोकेशन डिफाइन कर सकते हैं। जैसे कि मैं डाउनलोड के अंदर एक्सपोर्ट कर देता हूँ तो वहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा, उसके अंदर ये शेप एक्सपोर्ट हो जाएगी। तो एक्सपोर्ट एसेट्स, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक डाउनलोड के अंदर टू एक्स फोल्डर बन गया है और इसके अंदर ये इमेज आ गई है। अब हम चलते हैं Photoshop के अंदर और इसे मैं क्लिक एंड ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप कर देता हूँ। तो ये यहाँ पर आ गई है। एक बार आपको इसे स्केल करना है तो मैं करीबन इसको यहाँ तक स्केल कर देता हूँ। तो ये हो गई और कट भी इसके बिल्कुल ठीक आ रहे हैं। अब हमें मैजिक वॉन्ड टूल से सिलेक्शन बनाना है, एक न्यू लेयर के ऊपर सिलेक्शन को फिल करना है और उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस को क्लिपिंग मास्क करना है। तो यहाँ पर मैं आपको दो तीन इमेजेस एक बार करके दिखा देता हूँ। तो मैजिक वॉन्ड टूल से मैंने जैसे क्लिक किया, सिलेक्शन क्रिएट हो गया, न्यू लेयर क्रिएट करनी है और उसके अंदर आप कोई भी कलर यहाँ पर फिल कर दें तो ये कलर फिल हो गया है। और इसके बाद हम इसके अंदर इमेज को क्लिपिंग मास्क करेंगे। तो सबसे पहले हम एक इमेज डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ से मैं जैसे कि ये वाली इमेज डाउनलोड कर लेता हूँ। तो राइट क्लिक कॉपी इमेज, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है उसको इग्नोर करते हैं और यहाँ पर इसको मैंने प्लेस कर दिया क्रिएट क्लिपिंग मास्क। तो ये क्लिप हो गई और अगर इसे स्केल करने की ज़रूरत है तो आप स्केल कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको ये सारी जो शेप्स हैं उसके लिए लेयर बनानी है, क्लिपिंग मास्क करना है। तो मैं पहले फटाफट ये सारी शेप्स ड्रॉ कर लेता हूँ। तो मैजिक वॉन्ड टूल से मैं click, I think layer selected नहीं है, पहले ये वाली लेयर सेलेक्ट कर लें।
उसके बाद न्यू लेयर, कलर फिल, इसी तरीके से लेयर को आप सेलेक्ट करते जाएं, न्यू लेयर बनाते जाएं। तो इस तरीके से हमने सारी शेप्स के अंदर कलर फिल कर लिया है और उसके बाद इस लेयर की ज़रूरत नहीं है, आप इसे टर्न ऑफ कर सकते हैं और वन बाय वन इन सारी शेप्स के अंदर इमेजेस को क्लिपिंग मास्क कर सकते हैं। तो पहले इस लेयर पर क्लिक करना है तो ये लेयर यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से आपको कोई भी एक इमेज सेलेक्ट कर लेनी है, जैसे कि ये वाली जो इमेज है इसको मैंने कॉपी कर लिया, कंट्रोल we से paste, right click, create clipping mask. तो इस तरीके से सारी इमेजेस को आप क्लिपिंग मास्क कर लें। अब मैं फटाफट आपको करके दिखाता हूँ। तो इस तरीके से हमने सारी इमेजेस प्लेस कर दी हैं। एक बार मैं ये जो रेफरेंस इमेज है इसे टर्न ऑफ करता हूँ तो आप इसका रिजल्ट देख सकते हैं। इस तरीके से हमारा ये जो शेप थी क्रिएट हो चुकी है। अब मैं इन सारी लेयर्स को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करने के लिए सबसे टॉप वाली लेयर को सिलेक्ट करता हूँ और उसके बाद थोड़ा नीचे आते हैं और ये वाली जो लास्ट लेयर है इसको सिलेक्ट करते हैं और एक ग्रुप के अंदर प्लेस कर देते हैं। तो ये ग्रुप इस तरीके से हमने क्रिएट कर दिया है। ये वाली लाइन I think show नहीं हो रही है, थोड़ा सा मुझे इसे स्केल डाउन करना पड़ेगा ताकि ये लाइन भी शो हो सके। तो कुछ इस तरीके से ये शो होने लग जाएगी और उसके बाद आप इसकी स्पेसिंग वगैरह थोड़ी सी कर सकते हैं। तो लाइन भी दिखनी चाहिए और ये जो हमने व्हील बनाया है ये भी दिखना चाहिए। थोड़ा सा हो सकता है कि पाथ हमने ड्रॉ किया था वो उतना सही नहीं हो। तो ये हो गया। अब इसके अंदर हमें वो जो हार्ट वाली शेप है वो भी ड्रॉ करनी है, तो हम यहाँ पर आ जाते हैं और इस ग्रुप को भी हम एक बार ऑफ कर देते हैं। तो इस तरह की हार्ट वाली जो शेप होती है वो आप ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप हार्ट शेप लिखेंगे तो इस तरीके की या इस तरीके की शेप देखने को मिल जाएगी। तो ये तो एक पीएनजी इमेज है, तो मैं कुछ इस तरीके की इमेज ले लेता हूँ। राइट क्लिक, कॉपी इमेज और उसके बाद पेस्ट। थोड़ा सा इसको बड़ा करते हैं और सबसे पहले आप इसका जो आउटसाइड वाला एरिया है ये डिलीट कर दें। तो डिलीट, उसके बाद इसे हम रोटेट कर लेते हैं शिफ्ट के साथ और यहाँ पर प्लेस कर देते हैं। तो एकदम सेम शेप आ गई है। और अगर आपको इसको साइड से थोड़ा छोटा करना है तो ऑल्ट और शिफ्ट दोनों प्रेस करें और इस तरीके से छोटा कर सकते हैं। अब हमें इसके अंदर भी एक इमेज प्लेस करनी है तो वो इमेज डाउनलोड कर लेते हैं। सी मोर, और यहाँ से जैसे कि मैं ये वाली इमेज, इसकी साइज़ थोड़ी सी छोटी है तो ये वाली जैसे मैं इमेज कॉपी कर लेता हूँ और इसे हम क्लिपिंग मास्क कर देते हैं।
तो ये भी हो गया। अब हमें ये वाली शेप ड्रॉ करनी है। अब ये वाली जो शेप है वो आप पेन टूल से अगर इसी के ऊपर ड्रॉ करना चाहते हैं तो ड्रॉ कर सकते हैं और ये काम Illustrator के अंदर बड़े ही ईजी वे में हो जाता है। तो आप Illustrator का भी यूज़ कर सकते हैं और Photoshop में ही करना चाहते हैं तो आप Photoshop में भी कर सकते हैं। जैसे कि इस तरीके से आपको ये ड्रॉ करनी पड़ेंगी। मैं फटाफट आपको एक शेप यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाता हूँ और एक Illustrator से ड्रॉ करके दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरीके से मैंने ये ड्रॉ कर ली है। और अगर आपको लगता है कि पॉइंट की पोजीशन थोड़ी सी चेंज करनी है तो उसके लिए डायरेक्ट सिलेक्शन टूल और विंडो सिलेक्शन से इस पॉइंट को इस तरीके से सेलेक्ट करें और इस तरीके से पोजीशन करके ठीक कर सकते हैं। Control enter make selection, selection बन गया है। सबसे ऊपर आप एक सिलेक्शन के लिए लेयर बना लें और उसके अंदर जो भी कलर आपको फिल करना है वो कलर फिल कर सकते हैं। तो ये कलर फिल हो गया। रेफरेंस लेयर को अगर आप ऑफ करेंगे और यहाँ पे देखेंगे तो इस तरीके से ये शेप क्रिएट हो चुकी है। अब इसी काम को आप Illustrator में किस तरीके से कर सकते हैं, तो यहाँ पर Illustrator में मैं आ गया हूँ और उसके बाद सबसे पहले पेन टूल से यहाँ पार्ट ड्रॉ करते हैं और पेन टूल आपको यहाँ पर, पेन टूल यहाँ पर है। उसके बाद पाथ आपको एकदम सेंटर में ड्रॉ करना है, यही बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और जैसे कि ये पाथ आप ड्रॉ करना चाहते हैं और यहाँ पर राउंड कॉर्नर चाहिए तो एक पॉइंट आप यहाँ पर जैसे कि इसके एकदम सेंटर से और इस लाइन के एकदम सेंटर से ड्रॉ कर लें। इसको हम बाद में ठीक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फिल कलर आ रहा है तो इस आइकन पर क्लिक करेंगे, कलर स्वैप हो जाता है। और उसके बाद जैसे मैंने पॉइंट यहाँ पर क्रिएट किया और यहाँ से करीबन यहाँ पर आएगा, तो एक बार मैं इस तरीके से क्रिएट कर लेता हूँ। ये बाद में आपको ठीक करने पड़ेंगे, ये इस तरीके से हो नहीं पाएंगे। तो ये हो गया। उसके बाद एस्केप की एग्जिट होने के लिए, और जो सेकंड पॉइंट है इससे आप इन नोट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं और ठीक कर सकते हैं। जैसे विंडो सिलेक्शन, उसके बाद क्लिक एंड ड्रैग एकदम लाइन के सेंटर में, इस साइड से और इस साइड से। तो ये ही करना है बस, कुछ इस तरीके से आपको ये प्लेस कर देने हैं। ये पॉइंट तो काफ़ी हद तक ठीक है, तो ये कर दिया और इसको भी थोड़ा सा हमने सेंटर में कर दिया।
उसके बाद जैसे कि हमें यहाँ पर राउंड, यहाँ पर राउंड और यहाँ पर चाहिए, तो यहाँ पर तो बहुत कम चाहिए, तो जैसे मैंने विंडो सिलेक्शन बनाया है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक डॉट आ रही है, इसे क्लिक एंड ड्रैग करके इस तरीके से आप कर्वेचर क्रिएट कर सकते हैं। और सबसे पहले इसकी जो थिकनेस है वो मैं इंक्रीज कर लेता हूँ। उसके लिए प्रॉपर्टी पैनल पर आएंगे और यहाँ से स्ट्रोक इंक्रीज करेंगे तो एरो है और यहाँ से आप 10 पॉइंट या 11 पॉइंट ले सकते हैं, जिससे कि ये इसके बराबर हो जाएगा। अब अगर आपको लगता है कि इन पॉइंट्स को थोड़ा सा मूव करना है तो आप विंडो सिलेक्शन से चाहें तो इस तरीके से ठीक कर सकते हैं अपनी जो रेफरेंस इमेज है उसके अकॉर्डिंग। और उसके बाद इसको राउंड करना है तो विंडो सिलेक्शन और उसके बाद इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग। तो ये काम जो है Photoshop में नहीं हो सकता, इसलिए आपको Illustrator का यूज़ करना पड़ेगा। और इसको भी हम थोड़ा सा राउंड कर देते हैं, विंडो सिलेक्शन। उसके बाद उसके बाद जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो शेप है इसका मैं एक मिनट स्ट्रोक कम करता हूँ, ये इस तरीके से राउंड है। तो ये राउंड करने के लिए हम सबसे पहले आप यहाँ पर सिलेक्शन टूल पर स्विच हो जाएं और उसके बाद ये जो पॉइंट हैं आपको राउंड चाहिए, इसके लिए स्ट्रोक पर क्लिक करें। यहाँ पर जो आउटलाइन आ रही है उस पर क्लिक करेंगे तो ये पैनल ओपन होता है और यहाँ पर कैप के ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो राउंड कैप पर आपको क्लिक करना है, जिससे कि इस तरीके की राउंड कैप आपको देखने को मिल जाएगी। अब मैं इसका कलर वाइट कर देता हूँ, तो यहाँ पर क्लिक किया, वाइट कलर पिक किया, कलर वाइट हो गया। और उसके बाद इसे मुझे एक्सपोर्ट करना है तो ये सेलेक्टेड है, उसके बाद फाइल एक्सपोर्ट सिलेक्शन और इसको भी मैं टू एक्स एक्सपोर्ट। तो ये इमेज यहाँ पर आ गई है और पीएनजी इमेज है। Photoshop के अंदर आते हैं और इसे भी क्लिक एंड ड्रैग कर लेते हैं, तो ये शेप यहाँ पर आ गई है। और इसे परफेक्टली प्लेस करने के लिए मैं रेफरेंस लेयर को ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पर इस तरीके से प्लेस कर देते हैं। आई थिंक साइज़ में थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि उस डॉक्यूमेंट का साइज़ थोड़ा सा अलग था, तो एक बार कॉर्नर से इस तरीके से प्लेस कर लें और उसके बाद आप इसे स्केल कर सकते हैं, तो ये साइज़ एकदम ठीक हो जाएगा। तो ये हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्वायर ड्रॉ करने हैं, तो स्क्वायर आप यहाँ से रेक्टेंगल टूल से बना सकते हैं शिफ्ट का यूज़ करके, और कॉर्नर्स को राउंड करने के लिए आप यहाँ से कॉर्नर्स को राउंड कर सकते हैं। अब हमें रोटेट करना है तो शिफ्ट के साथ इस तरीके से आप रोटेट करेंगे, 45 डिग्री पर रोटेट हो जाएंगे और उसके बाद आप इसे यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं। तो जैसे कि ओके, ये वाला कॉर्नर तो हमें शार्प चाहिए तो वो हम चेंज कर लेंगे बाद में। पहले मैं इसको यहाँ पर दोनों साइड से इस तरीके से थोड़ा सा दूर रखता हूँ और स्केल डाउन थिंक यहाँ पर रखना पड़ेगा।
थोड़े से परफेक्ट स्क्वायर की बजाय थोड़े से रेक्टेंगल हैं तो आपको देखना पड़ेगा। ये हो गया। और इसी तरीके से आपको अप्लाई और इसी की कॉपीज़ क्रिएट करनी है। कॉपीज़ क्रिएट हो गई और इसके बाद इनके अंदर भी हमें इमेजेस को प्लेस कर देना है। तो इमेज में हमने प्लेस कर ली है। इसके बाद आपको ये जो साइड वाली टेक्स्ट इन्फॉर्मेशन प्लेस करनी है और टेक्स्ट इन्फॉर्मेशन प्लेस करने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अब हम मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।